हलो गैज विडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं डीप कूल गेमस्ट्रॉम की तरफ से आने वाला एक कैबिनेट जिसका की नाम है मक्यूप, 310 मक्यूप, मैक्यूप मुझे निवस्टेस को कैसे प्रेनिशेट करना है अगर तुम्हें पता है तो कमेंट सेक्शन हो बता हूँ उसके अर्टेकर में फॉल करते हो यह जो है वो मैं आकर वीडियो में बताऊंगा एंड इसकी प्राइस वीजो कितनी होने वाली है और कितनी होगी वो मैं बताऊंगा आपको वीडियो के एंड में तो उसके लिए भी वीडियो को एंड जरूर देखें तो पहली बात तो शु ज्याधा function की नहीं किया रहता हुना है और काफी अच्छ लगते हैं यह काफी काफी यह कंटरी के लोगों को जो है वो जो है वह यह जिस अच्छ लगते हैं तो अगर तुम्हें पुरा अग्दम फ्लाइट है उपर से टॉप भी जो हो पुरा फ्लैट है तो एक तरीके से सेम design को ये follow करते हैं अगर मैं बात करूँ इसके अंदर support की तो support के लिए तो देखो इसके अंदर तुमें 360 जो है वो top में तुम mount कर सकते हो radiator अगर तुमें अपने CPU को cool करना है तुम 360 mm का radiator front में भी mount कर सकते हो और front में जो है वो सिर्फ radiator का है तो अगर तुम उस उस problem से use रहे हो तो तुम शायद NZXT की जोगा पर ये cabinet ले सकते हो यहाँ पर जो है दोनों के दोनों side panels यानि कि tempered glass वाली और पीछे के side cable management वाली दोनों left and right side panels जो है वो magnetic है यानि कि कोई भी thumbscrews या किसी चीज का यहाँ पर use नहीं हो रहा है जो कि एक काफी बढ़िया चीज है मुझे ये implementation अच्छे लेगी magnets जो हैं वो अच्छे खासे strong है दो-दो magnets हैं दो tempered glass वाली side magnet लगे वे हैं और दो magnets लगे वे हैं तुमारे normal दूसरी के side पे दोनों के दोने काफी powerful है एंड ये क्योंकि तुम्हें अगर एक ease of access देता है I mean अगर तुम्हें जल्दी से जल्दी अपना cabinet खोलना है तुम हफते में दो बार सफाई करते हो cabinet की धूल-वूल से बचने के लिए मतलब तुम cabinet हाल-फिलाल में खोलते रहते हो तुम्हें जैसे तुम मेरी तरह हो अगर तुम for example मेरी जैसा बंदा जो की computer hardware change करता रहता है तो मुझे जल्दी से जल्दी खोलना चाहिए ठीक है तो अब उसके लिए जो हो screw खोलता रहूँगा तो दस घंटे लगींगे जबकि हाँ पर magnetic side panel खीचो और निकल लिया तो यह एक बहुत अच्छी implementation है काफी clean है प्लस काफी cool लगता है तो यह एक अच्छी चीज लगी power supply shroud जो है उसमें cut out दिया हुए तो में power supply shroud में अगर तुम अपनी branding दिखाना चाहते हो तो power supply की है तो तुम्हार पास Asus की power supply जिसमें wattage लिखी है कि हाँ इतने watt consume कर रहा है तुमारा सिस्टम तो तुम उस type के fancy power supply भी इसके अंदर यूज कर सकते हो तुमारी branding दिखेगी power supply के नीचे पर तुम अपनी normal hard drive base वगरा दिख जाएंगी दो SSDs के mount जो हो तुम्हें case के back में देखने को मिल जाते है and space जो हो बहुत है cable management के लिए अच्छा खासी depth दी विए यानि कि अगर तुम अपनी 24 pin, 8 pin इस type के connectors को जो हो अगर पीछे भी ठूस के रख देते हो और उनको route करते हो उसके through तो अच्छी खासी space दी विए है जो की अच्छी बात है cable management किसको नहीं पसंद लेकिन यहाँ पे एक और side effect देखने को मिलता है अगर तुम cable management में अच्छे नहीं हो अगर तुम cable management अच्छे नहीं हो तो अगर तुम cables का एक bunch बना देते हो तुम्हें अपना cable management अच्छा करना ही पड़ेगा तभी case का side panel close होगा वरना close नहीं होने वारा है क्यों कि screw में तो ऐसा था तुम पिछका विचका के जैसे से उसको बन कर देते है अटलिस्ट मैंने तो ऐसी किया है क्योंकि मैं cable management अच्छा हूँ है और ना मैं care करता हूँ cable management की क्योंकि मैं system खोलता लेता हूँ बट अगर तुम care करते हो और नहीं भी करते हो तो भी तुम्हें करना पड़े हो cable management यह इसका एक कौन है लेकिन अगर तुम और plus point की side देखो तुम्हें इसमें अच्छे खासे well-cove straps मिल जाते हैं तुम्हें जो है वो cable के grommets मिल जाते हैं rubber grommets जिनके तुम अपनी cables को route करो जो कि काफी अच्छे कासे हैं जो कि तुम्हारी cables को अच्छे से ना cable route करेंगे बलकि हाइड भी करेंगे USB cable अगर मैं देखो front की तो देखो वो एक flat wired है क्योंकि अगर कई सारे cases देखे होंगे तो उनके अंदर जो USB cable होती है front वाली USB cable वो काफी थिक होती है और मोटी होती है और उसको मोनना जब तो मुसे अपने motherboard में लगाते हो mount करते है उसको मोनना काफी दिक्कत होता है और उसको एक तरीके से route करना ही case में काफी दिक्कत होती है क्योंकि काफी मोटी होती है लेकिन deep pool यहाँ पर flat cable के तरफ गया है उनकी cable मोटी नहीं है बलकि flat है जिसको कि bend करना बहुत easy है यह एक छोटी सी चीज है बट छोटी छोटी चीजे ही case को improve करती है क्योंकि case में improve करने के लिए बहुत कम चीजे है airflow को छोटके तो यह एक plus point है मेरी तरफ से इसके अंदर एक bonus point है जो कि तुम्हें जरूत पड़ेगी बे और वो है इसके अंदर इस price के अंदर तुम्हें एक GPU holder bracket देखने को मिल रहा है यानिके अगर तुम for example Asus का Strix triple fan वाला या फिर MSI का triple fan वाला gaming Z या फिर तुम gigabyte का Aorus Extreme वो triple fan वाला इस टाइप के heavy heavy cards अगर तुम use कर रहे हो अपने system में तो अगर तुम्हें लटकते भी हैं side को मतलब तुम्हें वजन से तो अगर तुम उनको hold करना चाहते हो तो इसके अंदर तुम्हें additional GPU holder नहीं लेना इसके अंदर तुम्हें अच्छा खासा GPU holder दिया वा जिसको तुम अपने GPU के height के साब से open नीचे adjust कर सकते हो और ये तुम्हारे GPU का weight जो है वो handle करेगा तो GPU का weight का तुम्हारा issue नहीं होने वाला है और मुझे लगता है कि तुम्हें इसके लिए ये triple fan वाले cards ही लेने पड़ींगे और उसके अंदर GPU holder ज़रूरी था क्यूंकि जैसे कि मैंने तुम्हें बोला case front से closed है case top से closed है तो इसके अंदर airflow के लिए जादा space है नहीं airflow के लिए space नहीं है अगर तुम side में कुछ vents देखो उन्होंने side में vents दिये हैं बट वो इतने पतले हैं कि मुझे लगता उनसे decent amount of air जो हो अंदर जाएगी at least 1 inch का तो gap वापे होना चीह था लेकिन वो बहुत कम है मुझे लगता कि वो intake के लिए enough है अगर तुम इस case के अंदर PC बिल्ड कर रहे हो तो या तो तुम ऐसे components के साथ PC बिल्ड करो like Ryzen 5 3600 ठीक है वो भी liquid cooled ठीक है या फिर तुम अगर graphics card ले रहे हो तो triple fan वाला graphics card लो ठीक है क्योंकि अगर तुम इसके अंदर लगाते हो like i9 and 2080 Ti या फिर कुछ heavy processor heavy graphics card then तुमारा CPU जो है वो बहुत गरम रन करने वाला है because क्योंकि इसके अंदर जो है वो graphics card इतनी heat निकालने वाला है और exhaust के लिए and intake के लिए जो है वो इतना कुछ space है नहीं तुम triple से triple fan वाला card भी लगा दो वो भी जो है वो 80 plus temperatures में run करेगा तो इसलिए इस case के अंदर तुम PC build कर रहे हो तो मैं उमीद करता हूँ कि तुम जो है वो कोई एक mid range का card यूज करो like 1650 super और वो भी अच्छी cooling वाला है then ही मैं तुम्हें ये वाला cabinet जो है वो recommend करूँँगा क्योंकि ये airflow वालों के लिए बिल्कुल भी नहीं है हाँ looks इसके अच्छे हैं काफी GP holder के में मिल जाता है magnetic side panels हैं elegant looks है बहुत सारी चीज़े हैं दिखने का अच्छा है ये इसके plus points है but airflow sucks मतलब टक्टी, बेकार, वाहिया इसकी जगवा पे जिस price पे आता है ये तो मैं around 5000 के आसपास देखने को मिलेगा 100-200 रूपर उपन नीचे इस price पे एक पंखा इसके अंदर included मिल रहा है included पंखे नहीं है मैं बोलूँगा इसको मत खरीदो इसकी जगवा पे matrix 55 deep cool कही आता है mesh है front में ARGB fans तुमें included मिलते है वो खरीदो, अच्छा खासा airflow है इसका एक P version भी आता है जिसका कि जो है वो top पुरा का पुरा जाली वाला है, यानि कि mesh है और वो I think airflow के लिए decent होगा but again front जो हो पुरा का पुरा blocked है and top जो हो तुम खोल के कुछ जादा improvement कर भी नहीं देओ again तुमें fans इस मालग से खरीदने पढ़ेंगे जो कि additional purchase है and मैं recommend नहीं करूँगा कि तुम इस case को उस चीज के लिए बाए करो, इससे अच्छा तुम matrix 55 लो तुमेर तुम काच्छ बूड़ी पसंद आयोगे अगर आई तो वीडियो को like, share and subscribe करना ना भूल दोने वाल बाए take care guys